नमस्कार दोस्तों, जै श्री कृष्ण राधे, राधे दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले, हमारे यूट्यूब चैनल को ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके, दोस्तों सची श्रद्धा स कमेंट्स में जरूर लिखें, हर-हर महादेव, राधे, राधे दोस्तों, प्राचीन सामुद्रिक शास्त्र एक बहुत ही रहस्यमय ग्रंथ है, इसकी विद्या को समझना बहुत ही कठिन होता है, आज भी इसे पूरी तरह से कोई समझ नहीं पाया है, सामुद्रिक शास्त् मनुष्य के शरीर का निर्मान होते समय ही उसके शरीर पर कुछ लक्षन प्रकट होते हैं, जैसे-जैसे वह शरीर बढ़ता जाता है, कालांतर में अनेक लक्षन दिखाई देने लगते हैं, प्रत्येक मनुष्य के शरीर की बनावट शास्त्रों में बताए गए नियमों के आधार पर ही होती है और उसके शरीर पर प्रकट होने वाले कई निशान उसके पूर्व जन्म के बारे में जानकारी देते हैं। वहीं शरीर के अंगों की बनावट तथा अन्य निशान उसके भाग्य की जानकारी देते हैं। सामुद्रिक शास्त्र में स्त्री और पुरुष के शरीर के सभी अंगों के लक्षणों का वर्णन किया गया है, जिससे हम व्यक्ति के स्वभाव एवं भविश्य की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। शरीर के विभिन अंगों पर बने तेल के निशान के आधार पर उस व्यक्ति के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होती है। जो एक व्यक्ति के भविश्य से जुड़े सभी राज खोलते हैं। इसलिए आप भी जान लें। आपके शरीर पर बने निशान, आपके बारे में क्या कहते हैं, आपको सफलता कब मिलेगी, नौकरी कब मिलेगी, आपको कैसा जीवन साथी मिलेगा तथा आपकी आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी। इसी के साथ ही व्यक्ति के स्वास्थे से जुड़ी जानकारी भी हमारे शरीर पर बने ये निशान हमें देते हैं। इसलिए हमें इन्हें गौर से देखना चाहिए और कभी दो लक्षे नहीं करना चाहिए। तो चलिए, जान लेते हैं। शरीर पर बने विभिन निशान और लक्षणों के बारे में सबसे लड़ी मर्दानी तैनाती के मामूली शास्त्र के अनुसार आंतरिक व्यास दिया के साथ ही के मध्य अमेरिका आती के मध्य में काले रंग का तेल प्रकट होता है। अथवा स्पष्ट रूप में दिखाई द तो इसे बहुत ही शुभ संकेत समझना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार ऐसा व्यक्ति भाग्यशाली माना गया है। ये लोग परिवार में और समाज में अपना अलग ही स्थान बना लेते हैं। यह अपने अथक परिश्रम से व्यापार में तरक्की करते हैं। समाज में मान प्रतिष्ठा स्थापित करते हैं। चाती पर तेल वाले लोग बहुत ही साफ दिल के होते हैं। इनके अच्छे स्वभाव के कारण इनके बिगडे काम सदैव ही बनते हैं। इनकी आर्थिक स्थिती भी बहुत अच्छी होती है। धन प्राप्ति के लिए ये लोग सद इनका वैवाहिक जीवन सुख शांती से भरा हुआ रहता है। इन्हें हंसी मजाक करना अच्छा लगता है। लेकिन यह अपने मन में किसी के प्रतिद्वेश की भावना नहीं रखते हैं और कभी किसी के साथ छल अथवा कपड भी नहीं करते हैं। प्रेम और सम्मान मिलता है। नाक पर तिल वाली औरतें बहुत बुद्धिमान होती है। ऐसी महिलाएं जीवन में कोई बड़ा कार्य सिद्ध करती है। करियर में इन्हें बहुत सफलता प्राप्त होती है। इनकी वानी अत्यंत मधुर होती है जिससे यह किसी का भी मन मोह लेती है। नाक पर तिल वाले लोग चाहे नौकरी करे या व्यापार। इनके भाग्य में हर क्षेत्र में तरक्की होती है। तीसरा स्थान है हथेली पर तिल का निशान जिन लोगों की मुठी बंद करने पर मुठी में तेल बंद हो जाता है। ये लोग छोटी उम्र से ही प्रसिध् प्राप्त करते हैं. हथेली पर तिल वाली महिलाएं बहुत ही भाग्यशाली होती हैं. इनके पास धन आता ही रहता है. इने कम खर्च करने वाली ग्रिह कार्य में दक्ष माना गया है. ये अपने परिवार से बहुत अधिक प्रेम करती है और एक ही पुरुष के प्रती एक नि बीच में गैप होना एक प्रकार से शुब लक्षन ही माना जाता है. खास कर स्त्रियों के लिए यह लक्षन अत्यंत शुब माना गया है. दांतों के बीच में गैप वाली महिलाएं बहुत ही बुद्धिमान और समझदार मानी गई हैं. ऐसी महिलाएं जीवन में बहुत दो दांतों में गैप वाले लोग हर क्षेत्र में काम भी हासिल करते हैं. इनके अंदर बहुत प्रतिभा होती है और ये मुश्किल से मुश्किल काम को भी आसानी से कर सकते हैं. लेकिन इन लोगों में एक कमजोरी पाई जाती है. ये लोग जल्दी ही दूसरों का भरोसा त निशान मतलब व्यक्ति एक लीडर बनने की क्षमता रखता है. ऐसे लोग बहुत मान सम्मान और कीर्थी प्राप्त करते हैं. ये अपने पीछे बहुत बड़ी विरासत छोड़ जाते हैं. ऐसे लोगों को उनकी मृत्यू के बाद भी याद रखा जाता है. हथेली पर एक् लंबी उंगलियां, लंबे बाल, लंबी नाक और सिर्फ के आकार के तलवों वाली महिलाएं बहुत ही भाग्यशाली होती है. जिस स्त्री का मुख उसके पिता के समान होता है. ऐसी स्त्री को चरित्रवान और बहुत ही दयालू स्वभाव का कहा गया है. ऐसी स्त्री हर प्र इसी लिए ऐसी स्त्री को विवाह के लिए सर्वोत्तम माना गया है। और पुरुष के लक्षणों के बारे में बताया है।